जय हिंद ऑल स्टूडेंट्स, आज की क्लास के अंदर अपन पढ़ेंगे Reactive intermediates यानी क्रियाशील मध्यवर्ती के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और क्रियाशील मध्यवर्ती के अंदर सबसे पहला जो आता है हमारे पास में intermediate, वो होता है बेटा आपके पास में carbocation. यानी हम बात करने वाले हैं Reactive intermediates के सबसे फर्स्ट intermediate की, जिसको बेटा carbocation के नाम से हम जानते हैं। इससे पहले वाली जो क्लास थी बेटा उसके अंदर अपन ने Homolytic एंड Hetrolytic cleavage पढ़ा था और Types of reagents के बारे में चर्चा की थी। देखो जो हमारे पास में carbocation होता है, इसको बेटा हिंदी में कार्ब धनायन भी बोलते हैं, ठीक है। ये जो carbocation है, कैटायन का मतलब होता है पॉजिटिव चार्ज, यानी इसकी जो सिर होता है इस सिर के ऊपर बेटा आपको धनावेश दिखाई देगा। और किसी भी बेटा एलिमेंट के ऊपर अगर धनावेश उपस्थित है, इसका मतलब उसके पास में किसी न किसी चीज़ की कमी को दर्शाया जाता है, ठीक है। इसको दर्शाया जाता है, कमी को दर्शाया जाता है। यानी carbocation की बात कर रहा है तो सिंपल सी बात है, कार्बो का मतलब होता है कार्बन, और उसके पास में उसके आगे लिखा हुआ है बेटा आपके पास में कैटायन। कैटायन का मतलब होता है बेटा धनावेश, यानी कार्बन के ऊपर अगर धनावेश प्रेजेंट होता है तो उसको हम किस नाम से जानते हैं, carbocation के नाम से जानते हैं। यानी मैं बोल सकता हूँ सी के ऊपर हमारे पास में नॉर्मल कौन सा चार्ज प्रेजेंट होगा, पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट होगा। अच्छा, और एक और होता है बेटा कार्बो एनायन, उसके अंदर क्या होता है, एनायन का मतलब होता है बेटा ऋणावेश, यानी कार्बन के ऊपर कौन सा चार्ज प्रेजेंट होगा हमारे पास में, नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होगा, यानी ऋणावेश हमारे पास में उपस्थित होगा। सबसे पहले आता है बेटा carbocation बनता कैसे, यानी फॉर्मेशन ऑफ carbocation, यानी carbocation का निर्माण कैसे होता है। तो बेटा carbocation जो होता है उसका जो निर्माण होता है वो होता है बेटा विषमांश विखंडन से, क्योंकि आपने पढ़ा होगा Homolytic एंड Hetrolytic cleavage, और आपने उसके अंदर ढंग से पढ़ा है बेटा। जो होमो होता है, होमो का मतलब होता है समांश विखंडन, यानी Homolytic cleavage के अंदर क्या होता है बेटा आपके पास में कोई भी एक आपके पास में अणु होता है वो क्या होता है बेटा बराबर रूप से टूट जाता है और आपके पास में मुक्त मूलक बनते हैं। दूसरा होता है बेटा आपके पास में Hetrolytic cleavage, जिसके अंदर क्या होता है बेटा आपके पास में positive and negative chargeable species का फॉर्मेशन होता है। तो हमारे पास में जो स्पीशीज है वो कौन सी है, पॉजिटिव स्पीशीज है। तो पॉजिटिव स्पीशीज का फॉर्मेशन किससे हुआ होगा, Hetrolytic cleavage से हुआ होगा। यानी हम बोल सकते हैं इसका निर्माण जो हुआ है वो कौन से विखंडन के तौर हुआ है, विषमांश विखंडन के फलस्वरूप हमारे पास में carbocation का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं कि carbocation की स्ट्रक्चर होती कैसे है। देखो बेटा क्या होता है हमारे पास में कि जो कार्बन होता है ना, इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होता है वो होता है बेटा one S two, two S two, कार्बन का होता है बेटा one S two, two S two और टू पी टू, ये होता है। आपको पता है ये वाली जो शेल होती है बेटा ये होती है इनर यानी आंतरिक शेल होती है, और जो संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ही क्या करते हैं बेटा, बॉन्ड बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं। ये बेटा बचपन के अंदर आप पढ़ चुके हो, ठीक है। यानी ब-, संयोजकता कोश के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये होते हैं बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन, यानी दो जो है आपके पास में, यानी मैं अगर इसको बनाऊं तो बेटा ये हमारा कार्बन का न्यूक्लियस हो गया और ये इसकी पहली कक्षा हो गई जिसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, दो, और इसकी दूसरी कक्षा हो गई जिसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है बेटा आपके पास में, चार इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। और वो चार इलेक्ट्रॉन आप देख सकते हो बेटा, ये रहे वो चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और ये चार इलेक्ट्रॉन ही होते हैं जो कि क्या करते हैं, बॉन्ड बनाते हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा ये चार हाइड्रोजनों के साथ में जुड़ जाते हैं। कितने हाइड्रोजनों के साथ में, चार हाइड्रोजन के साथ में। देखो ये होता है आपका बेटा एस और ये होता है बेटा आपके पास में पी, ठीक है। एस के अंदर बेटा कितने इलेक्ट्रॉन है आपके पास में, दो इलेक्ट्रॉन है। पी के अंदर भी कितने इलेक्ट्रॉन है आपके पास में, दो इलेक्ट्रॉन है बेटा। ये पी एक्स होता है, इसको, इसको पी वाई बोलते हैं और इसको पी जेड बोलते हैं, ठीक है। सबके अलग-अलग नाम होते हैं और इसको हम एस के नाम से जानते हैं। अब क्या होता है बेटा, ये जो एक एक इलेक्ट्रॉन होता है ये अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ इस यहाँ से और यहाँ पर जंप करता है। जैसे ही ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जंप करता है बेटा तो आपके पास में बन जाता है ऐसी स्पीशीज। ये देखो बेटा ऐसे ये चारों इलेक्ट्रॉन कुछ इस प्रकार से एक कॉन्फ़िगरेशन में आ जाते हैं, यानी ये चारों इलेक्ट्रॉन है ये अनपेयर्ड हो चुके हैं। क्या हो चुके हैं बेटा, अनपेयर्ड हो चुके हैं। कहने का मतलब ये क्या हो चुके हैं, अयुग्मित हो चुके हैं। अब ये चारों इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चार हाइड्रोजनों के साथ में बॉन्ड बनाते हैं। अब जैसे नीचे से चार हाइड्रोजन आए मेरे पास में, ये चार हाइड्रोजन आ गए मेरे पास में, ठीक है। और ये चार हाइड्रोजन जब इनके साथ में जुड़ते हैं, इनके साथ में इनका गुलू गुलू होगा, तो क्या बनेगा बेटा, यहाँ से बनेगा सी एच फोर। और यहाँ से ही बेटा आप बताते हो कि इसका जो हाइब्रिडाइजेशन है वो एस पी थ्री हो जाएगा, क्योंकि एक एस का काउंट हुआ है और तीन पी के कक्षक काउंट हुए हैं। जैसे देखो आपके पास में ये एक एस का था और ये जो तीन थे ये बेटा पी के थे, तो तीनों मिलकर क्या बना दिए, एस पी थ्री कक्ष का हाइब्रिडाइजेशन का फॉर्मेशन कर दिए। अच्छा, लेकिन अभी हमारे पास में carbocation नहीं बना है। carbocation का मतलब होता है बेटा आपके पास में एक इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, यानी कोई एक इलेक्ट्रॉन आप एलिमेंट में तो एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, नॉर्मल आप बोल सकते हो कि अगर आपके पास में क्या है इलेक्ट्रॉन्स की कमी है तो उसका मतलब उसके ऊपर धनावेश आ जाता है। तो हम क्या करते हैं, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन को हटा देते हैं, तो यानी one S two, two S two, two P one मान लेता हूँ मैं इसको। जब मैं लिखता हूँ इसको, इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ बेटा one S two, two S two और टू पी वन। तो बेटा आप देखो कि टू एस टू के अंदर तो वही दो इलेक्ट्रॉन हो गए और टू पी वन के अंदर क्या हो गया बेटा आपके पास में एक इलेक्ट्रॉन हो गया। कितने इलेक्ट्रॉन हो गए बेटा, एक इलेक्ट्रॉन हो गया। अब वही ये एक इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ जंप करेगा, जैसे ही जंप करेगा, जंप करने के बाद में बेटा यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और ये जो एक ऑर्बिटल है आपका, ये कौन सा है बेटा, पी जेड। कौन सा वाला है बेटा, ये पी जेड वाला है, ठीक है। ये जो पी जेड वाला है ये ऑर्बिटल क्या रह जाएगा बेटा आपका, वेकेंट रह जाएगा, यानी ये जो ऑर्बिटल ये आपका खाली हो जाएगा, रिक्त रह जाएगा। और नीचे से वही बेटा हाइड्रोजन आएंगे, कितने हाइड्रोजन आएंगे, जितने इलेक्ट्रॉन ऊपर प्रेजेंट है। तो नीचे से बेटा तीन हाइड्रोजन के साथ में गुलू गुलू, और यहाँ पर बन जाएगा बेटा सी एच थ्री। एक ऑर्बिटल वेकेंट है बेटा, इसलिए यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसको बोलते हैं बेटा carbocation. और ये कौन सा carbocation है, तो बेटा नंबर एक के ऊपर आता है मेथेन। नंबर एक पे कौन आता है, अगर पूछो इसके पापा कौन है, तो इसके पापा है मेथेन। और मेथेन का एक बच्चा ही तो है, ये बच्चा ही तो है तो मेथेन का, तो इसको बोलते हैं बेटा मिथाइल carbocation या फिर मेथिल carbocation, ठीक है। अगर यहाँ पर C H three C H two होता तो उसको हम बोलते हैं बेटा एथिल carbocation. इसको हम बोलते हैं कौन सा carbocation, इसको हम बोलते हैं बेटा एथिल carbocation. ये आई यू पी ए सी बेटा आप ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो बहुत भर भर के, ठीक है। तो ये मिथाइल carbocation का फॉर्मेशन कैसे हुआ सर, हमारा एक पी जेड खाली है। अच्छा, इस carbocation को बेटा मैं उठा के ला रहा हूँ किस तरफ, इस तरफ। तो ये कुछ ऐसा ही आपको दिख रहा है सी एच थ्री पॉजिटिव। अगर मैं बात करूं कि ये क्या है, तो बेटा ये एक carbocation है। और ये carbocation दिखता कैसा है, ये दिखता ऐसा है कि बेटा ये कार्बन होता है, इसके एक हाइड्रोजन आगे होता है, एक हाइड्रोजन इधर होता है, एक हाइड्रोजन इधर होता है। और ये जो पी ऑर्बिटल है जो इसके अंदर खाली है, देखो ये जो पी जेड इसके अंदर खाली है, बचपन में पढ़ा होगा बेटा पी की जो शेप होती है वो होती है बेटा डबलाकार। कैसे आकार की होती है बेटा, डंबल का जो शेप होता है इस प्रकार की होता है बेटा, पी ऑर्बिटल ऐसा होता है। तो हमारा ये वाला जो ऑर्बिटल है ना, ये बेटा पी जेड ऑर्बिटल है और ये इसके अंदर वेकेंट है। और वेकेंट ऑर्बिटल हमारा यहाँ पर बेटा कुछ इस प्रकार से ऐसे शो किया जाता है। और रियल में जब बेटा आप इसको चेक करोगे इस मेथिल carbocation को, तो बेटा दो इलेक्ट्रॉन तो इसके अंदर होंगे, दो इलेक्ट्रॉन इस वाले बॉन्ड में होंगे, दो इलेक्ट्रॉन इस वाले में बॉन्ड में होंगे, टोटल होंगे इसमें छह इलेक्ट्रॉन। इसको बोलते हैं बेटा कार्बन का षष्टक। क्या बोलते हैं बेटा, छह इलेक्ट्रॉन होता है तो षष्टक बोलते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन होता है तो अष्टक बोलते हैं, ठीक है, ऑक्टेट बोलते हैं आठ इलेक्ट्रॉन को। ये कितने इलेक्ट्रॉन बेटा, छह इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और ये जो आपको दिख रहा है ये इसका बेटा वेकेंट ऑर्बिटल है। अगर आपसे पूछे ये वेकेंट ऑर्बिटल कौन सा है, तो ये इसका पीजेड ऑर्बिटल है। मैं आपको बेटा रियल करके दिखा देता हूँ एक बार, ये देखो रियल करके दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे मैं इस पेन से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे आपके पास में ये क्या हो गया, ये एक ये और ये आ गया, ठीक है। तो ये क्या है बेटा, जहाँ पे मैंने इसको पकड़ रखा है, इस पेन को देखो, इस पेन को जहाँ पर मैंने पकड़ रखा है, ये वाला पॉइंट, ये बेटा ये वाला पॉइंट, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है बेटा, ये हमारे पास में क्या है, कार्बन है। ये वाला पॉइंट क्या है हमारे पास में, कार्बन है। ये वाला पॉइंट, ये एक कार्बन है और इससे ये वाला हाइड्रोजन जुड़ रहा है, ये वाला हाइड्रोजन जुड़ रहा है और एक ये वाला हाइड्रोजन जुड़ रहा है। इसके अंदर भी दो इलेक्ट्रॉन है क्योंकि एक कार्बन का और एक हाइड्रोजन का, ठीक है। फिर एक कार्बन का एक हाइड्रोजन का दो इलेक्ट्रॉन इसमें, दो इलेक्ट्रॉन इसमें, टोटल इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है बेटा, छह इलेक्ट्रॉन है। अच्छा, इसके परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब होता है बेटा इसके लंबवत की बात कर रहा है। इसके बेटा एक लोब होगी पीजेड की ऊपर, क्योंकि डबल आकार शेप होती है, यानी आपका कार्बन यहाँ पर प्रेजेंट होगा, एक आधी लोब बेटा इसकी आधी लोब ऊपर होगी और आधी लोब बेटा नीचे की तरफ होगी। यानी मैं बोल सकता हूँ कि बेटा पीजेड जो खाली है वो क्या होगा, ये एक प्लेन के अंदर है कंप्लीट, कंप्लीट एक प्लेन में पीजेड इसका बेटा आधा और आधी जो लोब होगी वो ऊपर की तरफ होगी और आधी लोब बेटा इसके नीचे की तरफ होगी। इस एस प्रकार के हाइब्रिडाइजेशन को बोलते हैं बेटा एस पी टू। आप खुद चेक करो बेटा, आपने हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा होगा संकरण, उसके अंदर आपने बताया होगा सिग्मा बंधों की संख्या प्लस लोन पेयरों की संख्या। इसके अंदर बेटा सिग्मा बंध गिन लो, एक सिग्मा बंध ये रहा, एक सिग्मा बंध ये रहा, एक सिग्मा बंध ये रहा, टोटल तीन सिग्मा बॉन्ड है। और तीन सिग्मा बॉन्ड जब होते हैं हमारे पास में तो हमारा जो हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है बेटा वो हो जाता है कौन सा, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। और एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन में बेटा जो बॉन्ड एंगल होता है कि बंध कोण जो होता है वो होता है 120 डिग्री का। कहने का मतलब ये जो आपको दिख रहे हैं इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल है, इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल है, इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल है वो बेटा कितना है, 120, 120 डिग्री का है। तो ये होती है बेटा carbocation की संरचना, carbocation की स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। ऐसा हमारा carbocation दिखता है। तो उसके अंदर कौन सा ऑर्बिटल बेटा खाली है, पीजेड ऑर्बिटल खाली है। और ये, ये क्या है बेटा, एक प्लेन के अंदर प्रेजेंट है। कौन से प्लेन में बेटा, एक प्लेन के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। त्रिकोणीय समतलीय बेटा इसकी जो होती है शेप होती है। त्रिकोणीय समतलीय मतलब एक, यानी एक त्रिकोण कैसा है बेटा, ये ट्राइगोनल है और प्लेनर, ट्राइगोनल प्लेनर आप बोल सकते हो, हिंदी में बेटा त्रिकोणीय समतलीय बोलते हैं। तो एक प्लेन के अंदर तो ये तीनों है तो त्रिकोणीय हो गया, और एक प्लेन में है तो समतल हो गया, ठीक है। तो ट्राइगोनल प्लेनर होती है। और ये जो दोनों लोब्स होती है बेटा इसके लंबवत होती है, कहने का मतलब प्लेन के परपेंडिकुलर होती है, लंबवत होती है। ये होती है बेटा आपके पास में किसकी स्ट्रक्चर, carbocation की स्ट्रक्चर्स होती है। ये पीजेड के अंदर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि पीजेड पैदा कहाँ से हो गया, तो बेटा पीजेड देख लो यहाँ से पैदा हुआ है, हमने इसके पास में एक इलेक्ट्रॉन की कमी को शो किया है। अब एक बात बताओ बेटा, एक इलेक्ट्रॉन की इसके पास में कमी है, इसलिए इस वजह से इसके ऊपर कौन सा चार्ज आ रखा है बेटा, पॉजिटिव चार्ज है। सिंपल सी बात है बेटा, ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये किसको शो कर रहा है यहाँ पर, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे ये बता रहा है कि भैया इस carbocation के पास में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। किसकी कमी है बेटा, एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, ठीक है। अब हम इसका नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं बेटा कि carbocation का निर्माण कैसे होता है, ठीक है। देखो निर्माण करने के हमारे पास में बेटा प्रत्यक्ष तरीका भी है, यानी नॉर्मल जो हम करते हैं उस तरीके से भी कर सकते हो आप, और एक है बेटा एबनॉर्मल कंडीशन, यानी कहने का मतलब देखो सबसे पहले आता है बेटा आप किसका फॉर्मेशन कर रहे हो, फॉर्मेशन ऑफ carbocation का। फॉर्मेशन कैसे होगा सर, carbocation आखिर पैदा कैसे होगा? अगर क्या हम क्या हम सी एच फोर मेथेन को बोलेंगे कि ला भाई तेरे हलक में हाथ डालने दे, एक इलेक्ट्रॉन खींच लो, carbocation बनाना है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। किसी भी बॉन्ड के ऊपर अगर किसी भी एलिमेंट के ऊपर बेटा अगर आपको carbocation यानी पॉजिटिव चार्ज लाना है ना, उसका सिंपल सा मैं आपको बता देता हूँ तरीका। वो उसके साथ में जो बंदा आप जोड़ रहे हो बेटा वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला जोड़ दो। आपने Hetrolytic cleavage विषमांश विखंडन पढ़ा होगा, उस विषमांश विखंडन के अंदर आपने क्या सीखा था कि आपके पास में जो बॉन्ड होता है, ये जो बॉन्ड होता है इसके बीच में की तरफ, इसके बीच में, इसके बीच में दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, और वो जो दोनों इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर आपका बॉन्ड कोवलेंट है तो वो दोनों इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, एक एक जो एलिमेंट है आपके उनकी शेयरिंग से, उनके साझे से बना हुआ बॉन्ड होता है कोवलेंट बॉन्ड। तो वो जो दोनों इलेक्ट्रॉन होते हैं वो दोनों इलेक्ट्रॉन जब Homolytic समांश विखंडन होता है तो दोनों एक एक के ऊपर रेडिकल बनता है। लेकिन अगर ये दोनों इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे एलिमेंट के ऊपर, एक ही एलिमेंट के ऊपर ट्रांसफर हो जाए तो बेटा आपके पास में जो स्पीशीज बनती है वो carbocation होती है। कहने का मतलब बेटा अगर मैं एल्किल हैलाइड की बात करता हूँ तो इस एल्किल हैलाइड के अंदर जो दोनों इलेक्ट्रॉन है वो बेटा आप या तो इस प्रकार से शो कर सकते हो या बेटा आप उन दोनों इलेक्ट्रॉनों को इस प्रकार से शो कर सकते हो। यहाँ पे आर का मतलब क्या होता है बेटा, आर का मतलब होता है बेटा या तो सी एच थ्री होगा या बेटा ये सी टू एच फाइव हो सकता है, या बेटा आप बोल सकते हो इसको C C H three C H two और सी एच टू हो सकता है, ठीक है, सी थ्री एस सेवन, ठीक है। तो ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्या है बेटा, इनके बीच में जो बॉन्ड है वो कोवलेंट बॉन्ड है, लेकिन इस ये जो एक्स है यहाँ पर, ये एक्स इज इक्वल टू है बेटा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। ये जो फ्लोरीन है ना बेटा, ये इस कार्बन से बहुत ज़्यादा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है। तो जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है ना, वो क्या करता है, बंद के इलेक्ट्रॉनों को पकड़ता है और अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश करता है। कहने का मतलब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम और जो इलेक्ट्रॉन्स के बीच में कुछ ना कुछ गुलू गुलू चलता है जिसको कार्बन नहीं समझ पाता है, जिसको कार्बन नहीं समझ पाता है कि ये इलेक्ट्रॉन आखिर उधर क्यों जा रहे हैं। इसको तो साले को बाद में पता पड़ता है कि वो मेरे से ज़्यादा ताकतवर है, उसके पास में तो क्या है रियल में, वो इससे कार्बन से भी ज़्यादा ताकतवर है, इस वजह से ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उसकी तरफ जा रहे हैं। क्या जा रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। और एक समय ऐसा आता है जब वो आ जाता है ना बेटा, बिछड़ने की बातें आ जाती है, तो बिछड़ने के केस के अंदर क्या हो जाता है कि दोनों इलेक्ट्रॉन से अगर पूछा जाए, जब कोर्ट में पूछा गया कि भैया तू किसकी तरफ जाना पसंद करेगा, इसकी तरफ या उसकी तरफ, तो भैया ये क्या करेगा, ये बोलेगा कि भैया अपन इसकी तरफ जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम्स जो होते हैं ना बेटा, वो इलेक्ट्रॉन्स को स्टेबल करते हैं, उनके ऊपर ऋणावेश क्या हो जाता है बेटा, किसी कॉपी में लिख लो कि जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है, यानी अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व जो होते हैं वो क्या करते हैं बेटा, ऋणात्मक चार्ज को, नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज्ड करता है। किसको स्टेबलाइज करता है? नेगेटिव चार्ज को। इलेक्ट्रॉन के ऊपर कौन सा आवेश होता है बेटा? ऋणावेश, नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज कौन कर रहा है? ये इलेक्ट्रॉन। ये कौन है बेटा? ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। तो जैसे ही बॉन्ड टूटेगा, टूटने पर क्या बनेगा बेटा? आर पॉजिटिव और एक्स नेगेटिव। ये तो एक्स नेगेटिव तो बाहर, और हमको चाहिए ये, ये होता है बेटा आपका carbocation. क्या होता है बेटा ये? carbocation. बताओ ये carbocation का फॉर्मेशन हो गया ना, इसको बोलते हैं बेटा प्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष आयनीकरण विधि है ये, जिसके अंदर हमने क्या बेटा नॉर्मली Hetrolytic cleavage के द्वारा हमने बॉन्ड ब्रेक करवाया, जो हम बचपन से करते हुए आ रहे हैं, और इससे पहले वाली क्लासेस के अंदर हमने भर भर के ये किया है, ठीक है। और एक और तरीका होता है बेटा, हम क्या किसका एक और तरीका है हमारे पास में कि बेटा जो कार्बोनिल ग्रुप्स होते हैं आपके पास में, ये आपने बेटा खूब पढ़े होंगे भर भर के। कैसे? जैसे आपने पढ़ा होगा बेटा एल्डिहाइड आर सी ओ एच ओ हो, आपने पढ़ा होगा बेटा कीटोन आर सी ओ आर, तो इसके अंदर ये वाला जो ग्रुप है इसको हम बोलते थे बेटा वहां पर कार्बोनिल ग्रुप्स। और इस कार्बोनिल ग्रुप्स की तो बेटा आपने रिएक्शंस पढ़ी होगी बेटा, ओपन और ऑक्सीडेशन होता है आपके पास में, रोजेनमुंड रिडक्शंस होती है, खूब सारी रिएक्शंस बेटा आपने इसकी पढ़ी होगी। तो ये वाला जो ग्रुप्स होता है ना, ये होता है कार्बोनिल ग्रुप्स। और आपने एक अच्छा रिएजेंट नाम बताऊं बेटा, याद आ जाए तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, वो आपने जब पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि उसके अंदर क्या होता है बेटा, आपके पास में आर एम जी एक्स होता है, और ये जो आर के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और एम जी एक्स के ऊपर बेटा पॉजिटिव चार्ज होता है। ये नेगेटिव चार्ज अटैक करता है इस वाले कार्बन पर और इस वाले बॉन्ड को ब्रेक करता है। बोलो बेटा 12वीं क्लास में रिएक्शन बहुत बार करवाई होगी आपने, तो एक्चुअली में इस ये इस कार्बन के ऊपर ही अटैक क्यों कर रहा है, ये इस ऑक्सीजन के ऊपर अटैक नहीं क्यों नहीं कर रहा है? तो बेटा रियल में क्या हो रहा है कि जो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जो है ना बेटा, तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है बॉन्ड के अंदर, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, इसलिए ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये ऑक्सीजन की तरफ ज़्यादा झुके हुए रहते हैं, जिससे कार्बन के ऊपर आंशिक पॉजिटिव और इसके ऊपर डेल्टा नेगेटिव चार्ज आ जाता है। ये बेटा थोड़ा गरीब हो जाता है, इसलिए जो ऋणात्मक स्पीशीज होती है उसको किससे प्यार है बेटा, जो नेगेटिव है उसको पॉजिटिव से तो प्यार होगा, नेगेटिव के पास में कहाँ जाएगा वो? तो नेगेटिव, ये जो नेगेटिव स्पीसीज है ये कहाँ पर अटैक करेगी बेटा? इसके पॉजिटिव स्पीसीज के ऊपर अटैक करेगी, ना कि नेगेटिव स्पीसीज पे, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव के बीच में कौन सा गुलू गुलू, नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में गुलू गुलू। इसलिए बेटा नेगेटिव को आपने कार्बन पर अटैक करवाया है, कभी आपने ऑक्सीजन पर अटैक नहीं करवाया है। दूसरा क्वेश्चन आपके दिमाग में ये जनरेट होता होगा बेटा कि सर हम इस वाले आर के ऊपर भी तो अटैक करवा सकते थे। तो बेटा इस वाले आर के ऊपर तो अटैक तब करवाओगे ना जब इसके साथ में कोई जुड़ा हुआ रहेगा। इन आर को तो फर्क ही नहीं पड़ रहा, इतना सा भी फर्क नहीं पड़ रहा है इनको कि हमारे से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, क्योंकि ऑक्सीजन जिसके साथ में जुड़ा है उस कार्बन को फर्क पड़ता है कि वो धनावेशित हो रहा है, क्योंकि ऑक्सीजन क्या कर रहा है बेटा, इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींच रहा है। वो आर तो बाद में, पहले इस वाले कार्बन को तो निपटा ले अपन। सबसे बेटा ये ज़्यादा मोर रिएक्टिव है, ये क्या है, मोर रिएक्टिव है। मोर रिएक्टिव का मतलब होता है बेटा अधिक क्रियाशील, और जो आपके carbocation होते हैं ना वो इसी वजह से अधिक क्रियाशील होता है, क्योंकि वो क्या है, वो कितने इलेक्ट्रॉन रख के घूम रहा है carbocation, छह इलेक्ट्रॉन। जैसे सी एस थ्री प्लस की अगर आप बात करोगे तो सी एस थ्री प्लस के पास में कितने इलेक्ट्रॉन है, छह इलेक्ट्रॉन। छह इलेक्ट्रॉन है, और छह इलेक्ट्रॉन को वो किसमें कन्वर्ट करना चाहता है, वो चाहता है कि भैया एक बार बस ये चाहिए, ये मिल जाए ना तो बेटा देश बर्बाद नहीं होगा इसका, सॉरी देश बर्बाद नहीं होगा बेटा इसका, देश आबाद हो जाएगा, क्योंकि आठ इलेक्ट्रॉन मिलते ये खुश, अष्टक कंप्लीट हो चुके हैं अब हम। तो बेटा सिक्स इलेक्ट्रॉन से आठ इलेक्ट्रॉन करने के लिए ये क्या करेगा, कभी इधर जाएगा कभी उधर जाएगा, ऐसे इधर इधर क्या करेगा ये हांडता फिरेगा। उसके बाद में इसका क्या होगा बेटा, आपका अष्टक पूर्ण होगा और ये स्टेबल हो जाएगा। लेकिन अभी ये स्टेबल नहीं है, ये एक मध्यवर्ती है, ये एक intermediate है, ये एक carbocation है, और ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, बहुत ज़्यादा क्रियाशील है। क्रियाशील मतलब जैसे इसको नेगेटिव चार्ज मिलेगा ये तुरंत उसको बुलाएगा, मेरे को, मेरे को, पहले मेरे को, पहले मेरे को। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये चाहता है कि मैं आठ में कन्वर्ट हो जाऊं। इसलिए बेटा क्या होता है, carbocation रिएक्टिव स्पीसीज होती है। जो भी intermediate होता है ना बेटा, जो भी intermediate हम पढ़ेंगे वो सारे ही रिएक्टिव मिलेंगे हमको मोस्टली, ठीक है। तो आर एम जी एक्स वाला केस देख लिया। तो यहाँ पर जो कार्बोनिल ग्रुप है, इस कार्बोनिल के ऊपर बेटा अगर आप अटैक करवाते हो, कार्बोनिल मतलब एक मिनट रुको, हाँ, इस कार्बोनिल ग्रुप के ऊपर बेटा अगर आप अटैक करवाते हो, किसका, H प्लस का अटैचन करवाते हो, अटैच करवाने पर ये जो H प्लस है, बताओ बेटा ये कहाँ पर जाना पसंद करेगा। पहला ऑप्शन है आपके पास में कि ये H प्लस इस कार्बन के पास में जाए, दूसरा ऑप्शन है बेटा आपके पास में कि ये H प्लस इस ऑक्सीजन के पास में जाए। बताओ बेटा, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना, अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया है, इस वाले को देखकर बताना है कि इस कार्बोनिल में ये जो H प्लस है ये कहाँ जाना पसंद करेगा। ऑप्शन नंबर वन आपके पास में ये है कि कार्बन के पास में जाएगा, ऑप्शन नंबर टू आपके पास में ये है कि बेटा ये ऑक्सीजन के पास में जाएगा। जरा सोच कर बताना बेटा।
तो सिंपल सी बात है बेटा, ये H प्लस है और ऑक्सीजन के ऊपर कौन सा चार्ज है, डेल्टा नेगेटिव चार्ज है। प्लस वाला माइनस के पास में जाना पसंद करता है, क्योंकि जैसे ही ये प्लस वाला इस कार्बन के पास में जाएगा ये बोलेगा आई हैव ए बॉयफ्रेंड, ठीक है। क्या बोलेगा ये, ये कार्बन बोलेगा आई हैव ए बॉयफ्रेंड, क्योंकि उसके ऊपर कौन सा चार्ज है बेटा, उसके ऊपर चार्ज है डेल्टा पॉजिटिव। कौन सा चार्ज है, डेल्टा पॉजिटिव। इसके पास में क्या है, डेल्टा नेगेटिव। जैसे ही नेगेटिव है तो H प्लस वाला नेगेटिव की तरफ भागेगा, तुरंत एक्सेप्ट, तुरंत क्या मिलेगी बेटा, एक्सेप्ट। लेकिन जैसे उसके पास में गया वो क्या बोलेगी, भैया अपने पास में तो ऑलरेडी है और एक भी नहीं है बेटा, दो दो है पड़ोस में, देखो ये देखो ये दो दो आर जुड़ रहे, ये दो दो है इसके पास में, तो, तो इसको जरूरत ही क्या है इस ऑक्सीजन से लेना, ये बेचारा अकेला घूम रहा है, ठीक है। तो जैसे ही इसके पास में जुड़ेगा तो यहाँ पर बन जाएगा बेटा आई आर सी आर, और इस ऑक्सीजन के पास में जुड़ जाएगा बेटा आपके पास में एच। जैसे ही ऑक्सीजन के पास में जुड़ेगा ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। याद रखना डबल बॉन्ड के साथ में अगर आपके पास में ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है उसके पास में दूसरा हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के जैसे ही तीन बॉन्ड हो जाए तुरंत ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। ऑक्सीजन ने अपनी जिंदगी के अंदर बेटा कभी भी कितने दो बॉन्ड बनाए, ऑक्सीजन ने अपनी लाइफ में बेटा दो ही, वाटर के अंदर आप चेक करो दो बॉन्ड, एल्कोहल में चेक करो बेटा दो बॉन्ड। जैसे ही तीसरा बॉन्ड आ जाता है ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है। अगर ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया तो बेटा ये बाप लग जाता है, बाप ये क्या कर देता है, ये जो बॉन्ड है ना इसी को इसके सारे इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींच लेता है। क्यों खींच लेता है उसका भी रीजन सुन लो रे बेटा। क्या हो जाता है हमारे पास में normal carbon double bond oxygen ये होता है, इसके पहले ही बेटा दोनों इलेक्ट्रॉन इसके इस तरफ होते हैं। किस तरफ होते हैं बेटा, इस तरफ होते हैं ऑक्सीजन की तरफ। उसका रीजन ये है क्योंकि ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। जैसे ही आप जाओगे बेटा कार्बन ऑक्सीजन के पास में तो और इस ऑक्सीजन के ऊपर लगा दोगे बेटा प्लस चार्ज, तो ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है ये बेटा और इसकी तरफ खिंच जाते हैं, और ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्या हो जाते हैं, ये देखो और ऑक्सीजन की तरफ खिंच चल चले गए। किसकी तरफ चले गए बेटा, और ऑक्सीजन की तरफ चले गए। और ये एक टाइम बेटा एक कंडीशन ऐसी आ जाती है कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, कूद कर ऑक्सीजन के ऊपर, और यहाँ पर रह जाता है कार्बन और सिंगल बॉन्ड रह जाता है ऑक्सीजन के साथ में। तो यहाँ पर भी बेटा सेम क्या कंडीशन होने वाली है, आर के साथ में कार्बन और इसके साथ में आर है ही, और यहाँ पर आ जाएगा बेटा आपके पास में सिंगल बॉन्ड का ऑक्सीजन और एच, ये वाला बॉन्ड टूटकर यहाँ आ जाता है। जैसे ये वाला बॉन्ड टूटकर यहाँ पर आएगा तो कार्बन के ऊपर बेटा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ये बन गया बेटा आपका carbocation, ठीक है। तो ये बेटा तरीके हैं हमारे पास में carbocation फॉर्मेशन करने के। दोबारा बता रहा हूँ बेटा, H प्लस जैसे ही ऐड करवाओगे, H प्लस ऐड करवाने पे क्या होगा, वो H प्लस वो तो मना कर देगी, इसके पास में जाएगा ऑक्सीजन भाई साहब के पास में। जैसे ही इसको ऑक्सीजन मिलेगी, ऑक्सीजन मिलते ही ऑक्सीजन इसके साथ में जुड़ जाएगा, ऑक्सीजन के तीन बॉन्ड बनेंगे, ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा। उस पॉजिटिव चार्ज को कम करने के लिए ऑक्सीजन क्या करेगा, अपने पड़ोस में जो डबल बॉन्ड है उस डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स अपनी ओर अट्रैक्ट करवाएगा। कहने का मतलब ये वाले जो इलेक्ट्रॉन अपनी ओर अट्रैक्ट करवाएगा, जैसे ही अट्रैक्ट करवाएगा ऑक्सीजन के ऊपर से पॉजिटिव चार्ज खत्म हो जाएगा।
जैसे ऑक्सीजन के ऊपर से पॉजिटिव चार्ज खत्म हुआ, लेकिन भैया तुमने कार्बन के भी तो खींच लिए इलेक्ट्रॉन, तो कार्बन के ऊपर चार्ज जनरेट हो जाएगा। इस वजह से बेटा आपके पास में carbocation का निर्माण हो जाएगा। तो ये था बेटा carbocation का फॉर्मेशन। अच्छा, carbocation का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, carbocation की स्ट्रक्चर हमारी हो गई। अब हम पढ़ेंगे बेटा इफेक्ट्स। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, एक चीज़ सुनना बेटा इससे पहले, इफेक्ट पढ़ने से पहले, कि आपके पास में बेटा जो भी carbocation का फॉर्मेशन होता है ना, वो carbocation अपनी लाइफ में बेटा बहुत ज़्यादा संघर्ष करता है। अपनी लाइफ में संघर्ष इसलिए करता है क्योंकि वो इधर उधर की ठोकरें खा रहा है, क्योंकि उसको अपना आर्ट बनाना है। जिस दिन उसका आर्ट बन गया उस दिन उसका संघर्ष खत्म हो जाएगा, उसको सक्सेस, सफलता मिल जाएगी, ठीक है। तो ये जो छह इलेक्ट्रॉन है, जैसे ही ये आठ बना लेगा उसके बाद में इसको भागा दौड़ी करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ बचपन वाली क्लासों में कि जो मिथाइल ग्रुप है बेटा, जो मैथेन होता है वो क्या होता है बेटा, स्थायी सदस्य होता है। क्या होता है बेटा, कार्बन फैमिली का स्थायी सदस्य मैथेन होता है, ठीक है। तो मैथेन जब ये बन जाएगा तो बेटा ये तो ऐशो और आराम की जिंदगी जी रहा है, फिर काहे ये इतनी भागा दौड़ी करेगा। बस सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन निकल जाने से बेटा जब carbocation का चैप्टर बन गया तो सोचो इस carbocation ने कितना संघर्ष किया अपनी लाइफ में, ठीक है। इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है बेटा वो है हमारे पास में इफेक्ट्स आ जाते हैं। इसके नेक्स्ट टॉपिक में हमारे पास में क्या जाता है, carbocation के कुछ इफेक्ट्स होते हैं, वो इफेक्ट्स आपको आने चाहिए, यानी इसके स्थायित्व पर प्रभाव। अच्छा, उस इफेक्ट से पहले हम पढ़ते हैं बेटा कुछ दो तीन और टॉपिक्स हमारे पास में बच चुके हैं, ठीक है। वो है बेटा हमारे पास में कि जो हमारे जो carbocation होता है ना, उसके भी क्या होते हैं बेटा टाइप्स होते हैं, उसके भी क्या होते हैं बेटा प्रकार होते हैं कि ये भी carbocation है, अच्छा फिर ये भी carbocation है और ये भी carbocation है। तो ऐसे क्या होता है carbocation के टाइप्स होते हैं कि कैसे कैसे टाइप्स में आपको ये मिल सकता है, किस किस प्रकार में आपको ये मिल सकता है। अच्छा, ये जो प्रकार इसके बनाए गए हैं, इनको जो डिवाइडेशन किया गया है बेटा, ये इनकी डिग्री के आधार पे किया गया है। किसके आधार पे किया गया है, जैसे डिग्री के आधार पर। बचपन में भी आपने बेटा डिग्री का नाम सुना होगा, one degree, two degree, three degree. वैसे ही बेटा carbocation को भी हम क्या करते हैं, बांटते हैं one degree, two degree and three degree. अच्छा, किसके प्रकार हम पढ़ रहे हैं बेटा, हम पढ़ रहे हैं types of carbocation, types of carbocation, carbocations के प्रकार हम पढ़ रहे हैं। तो ये टाइप्स ऑफ कार्बोकैटायंस यानी carbocation के प्रकार के अंदर हम किसके आधार पर बेटा इसको, किसके बेस के ऊपर बेटा हम कर रहे हैं सर, डिग्री के बेस पे। किसके बेस पे, डिग्री के बेस के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, इनको एड एडिशन कर रहे हैं, इनको डिवाइडेशन कर रहे हैं। जैसे सबसे पहला जो आता है बेटा आपके पास में वो होता है वन डिग्री carbocation. नंबर वन पे आ जाता है बेटा वन डिग्री carbocation. ये जो वन डिग्री carbocation है ये बेटा होता क्या है, नॉर्मल नॉर्मल सी बात बता देता हूँ, सारे उसी में निकल जाएंगे, बच्चे इसी में कंफ्यूज होते हैं। देखो पॉजिटिव जो चार्ज है आपके पास में, यानी जिसके सिर पर जो प्लस चार्ज चमक रहा है, वो पॉजिटिव जिस कार्बन के ऊपर उपस्थित है, क्या बोला मैंने बेटा, जो पॉजिटिव चार्ज है वो जिस कार्बन के ऊपर उपस्थित है वो कार्बन किसी दूसरे कार्बन से एक, एक ही कार्बन से जुड़ा हुआ होना चाहिए, तब तो वो वन डिग्री कहलाएगा। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे जैसे बेटा, जैसे मैंने बोला कि ये मेरे पास में क्या है, ये जो ब्लैक कलर का है ये बेटा मेरे पास में कार्बन है, और इसी कार्बन के ऊपर बेटा क्या है, पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है। क्या है बेटा, ये एक मैंने बोला ये ब्लैक कलर का क्या है बेटा, ये कार्बन है, और इसी कार्बन के ऊपर क्या है बेटा, आपको यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है। सपोज that अभी आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन माना कि यहाँ पर क्या प्रेजेंट है बेटा, एक पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है। ये पॉजिटिव चार्ज इस कार्बन पर प्रेजेंट है, और ये कार्बन जैसे यहाँ से इस यहाँ पर भी तो एक कार्बन होगा, ये मैंने जोड़ दिया, क्या जोड़ दिया, ये कार्बन जोड़ दिया। तो पॉजिटिव जिस कार्बन पर प्रेजेंट है वो कार्बन किसी अन्य कार्बन से, देखो अन्य कार्बन दिख रहा है ना ये वाला, वो कार्बन क्या है, किसी अन्य कार्बन से, किसी एक कार्बन से जुड़ा है, तब तो बेटा वो कौन सा कार्बन कहलाएगा आपका, वन डिग्री कार्बन। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ लिखकर, वन डिग्री कार्बन क्या होगा आपके पास में, पॉजिटिव जिस कार्बन के ऊपर प्रेजेंट है वो कार्बन किसी अन्य कार्बन से, एक कार्बन से जुड़ा हुआ होना चाहिए, वो कार्बन किसी अन्य एक कार्बन से, ये जोड़ दिया। ये होता है बेटा आपके पास में वन डिग्री carbocation. पॉजिटिव जिस कार्बन पर प्रेजेंट है वो कार्बन किसी अन्य एक कार्बन से जुड़ा है तो वो वन डिग्री carbocation है। दूसरा अगर मैं बोलूँ तो वो होता है बेटा two degree carbocation. Two degree carbocation के अंदर आ जाता है बेटा पॉजिटिव जिस कार्बन पर प्रेजेंट है वो कार्बन किसी अन्य दो कार्बन से जुड़ा है तो बेटा वो टू डिग्री carbocation हो जाता है। तीसरा अगर मैं बोलूँ तो बेटा वो होता है three degree carbocation. Three degree carbocation में क्या होता है, पॉजिटिव आपका जिस कार्बन पर प्रेजेंट है वो कार्बन किसी अन्य तीन कार्बन से जुड़ा है तो वो थ्री डिग्री carbocation की कैटेगरी में आ जाता है। ठीक है, किस कैटेगरी में आ जाता है बेटा, थ्री डिग्री carbocation. अच्छा, इनकी जो वैलेंस है वो भी कंप्लीट कर लो बेटा। यहाँ पर आपके पास में आ जाएगा सी एच टू, यहाँ पर आ जाएगा आपके पास में सी एच थ्री, यहाँ पर आ जाएगा बेटा आपके पास में एक हाइड्रोजन, यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा आपके पास में C H three, C H three और सी एच थ्री। ठीक है, ये हो गया आपके पास में क्या होता है one degree, two degree, three degree. इसको हम बोलते हैं बेटा एथिल carbocation. क्या बोलते हैं इसको बेटा, हम बोलते हैं एथिल carbocation. ठीक है, और इसको हम बोलते हैं बेटा आइसोप्रोपिल carbocation. किस नाम से जानते हैं बेटा इसको, हम बोलते हैं आइसोप्रोपाइल carbocation. हिंदी वाले बेटा प्रोपाइल नहीं लिखेंगे, हिंदी वाले बेटा प्रोपिल लिखेंगे। ठीक है, आइसोप्रोपिल carbocation लिखोगे। और ये होता है बेटा आपके पास में टर्शरी यानी तृतीयक carbocation, या फिर आप बोल सकते हो इसको तृतीयक ब्यूटिल, तृतीयक ब्यूटिल carbocation या फिर कार्बोधनायन बोल सकते हो, ठीक है। तृतीयक ब्यूटिल कार्बोधनायन या फिर carbocation, या फिर आप बोल सकते हो बेटा इसको tertiary, tertiary carbocation. Tertiary carbocation को ही हम क्या बोलते हैं बेटा, थ्री डिग्री carbocation या फिर टर्शरी ब्यूटिल carbocation, इन इन नाम से आप इसको जानते हो। तो ये होते हैं बेटा आपके पास में वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री carbocation, ये होते हैं बेटा टाइप्स ऑफ carbocation, ठीक है। इथाइल carbocation में क्या होगा, पॉजिटिव जिस कार्बन पर प्रेजेंट है वो कार्बन किसी अन्य कार्बन से एक कार्बन से जुड़ा है, ठीक है। पॉजिटिव जिस कार्बन से प्रेजेंट है वो कार्बन किन्हीं अन्य दो कार्बन से जुड़ा है। पॉजिटिव जिस कार्बन पर प्रेजेंट है वो कार्बन किन्हीं अन्य तीन कार्बन से जुड़ा है, तो उसको हम बोलते हैं बेटा तृतीयक ब्यूटिल carbocation, ठीक है। इसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर होगा बेटा वो होगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक, वो होगा हमारा बेटा इंडक्टिव इफेक्ट। कुछ इफेक्ट्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, इनकी स्टेबिलिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं। इसकी स्टेबिलिटी पे, carbocation की स्टेबिलिटी पे। carbocation की स्टेबिलिटी में बेटा जो सबसे ज़्यादा मोर स्टेबल carbocation होता है वो थ्री डिग्री carbocation होता है। इसको हम प्रूफ करेंगे, किस क्या करेंगे, इसको हम प्रूफ करेंगे क्यों होता है। थ्री डिग्री carbocation बेटा सबसे मोस्ट स्टेबल होता है, उसके बाद में बेटा टू डिग्री आता है, उसके बाद में बेटा वन डिग्री आता है, उसके बाद में बेटा आपके पास में आ जाता है मिथाइल carbocation जिसके पास में कुछ भी नहीं जुड़ा हुआ होता है। ये बेटा आप नीचे लिखोगे कि carbocation का ऑर्डर है, ये होता है carbocation की स्टेबिलिटी, carbocation का स्थायित्व का क्रम होता है। दूसरी बात, carbocation की जो स्टेबिलिटी होती है ना बेटा, ये इनकी क्या होती है, रिएक्टिविटी यानी इनकी क्रियाशीलता की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल चलती है, यानी व्युत्क्रमानुपाती चलती है। ऐसा क्यों होता है बेटा, वो भी हम क्या करेंगे, उसको भी हम प्रूफ करेंगे। क्या होता है बेटा, मैंने इनकी जो क्रियाशीलता यानी इनकी जो रिएक्टिविटी है, इनकी जो क्या होती है बेटा रिएक्टिविटी है, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल चलती है किसके, इनकी स्टेबिलिटी के। किसकी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल चलती है, इनकी स्टेबिलिटी के। हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे बेटा, इनकी जो क्रियाशीलता होती है वो व्युत्क्रमानुपाती होती है इनकी वन अपॉन में स्थायित्व, इनकी स्टेबिलिटी के क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। यानी मैं बोल सकता हूँ कि अगर आप बात करें थ्री डिग्री carbocation की, तो थ्री डिग्री जो carbocation है ना ये बेटा, ये सबसे क्या होता है, मोस्ट स्टेबल carbocation है। तो ये अगर ये मोस्ट स्टेबल carbocation है तो बेटा ये लेस रिएक्टिव होगा, कम क्रियाशील होगा। यानी अगर मैंने बेटा एक बीकर में वन डिग्री लिया, टू डिग्री लिया और थ्री डिग्री लिया, और मैंने इन तीनों को बोला कि भैया तुमको रिएक्शन करनी है, तो उन तीनों में से सबसे फास्ट जो रिएक्शन देगा वो बेटा वन डिग्री देगा। कौन सा देगा बेटा, वन डिग्री देगा। क्यों देगा, क्योंकि वन डिग्री बेटा क्या है, कम स्थायित्व है, ठीक है। तो स्टेबिलिटी जितनी ज़्यादा बढ़ेगी रिएक्टिविटी उतनी ज़्यादा बढ़ेगी, क्या हो जाएगी, घट जाएगी। कहने का मतलब स्टेबिलिटी की अगर मैं बात करूँ तो स्टेबिलिटी ये रही, तो रिएक्टिविटी का भी ऑर्डर आप ऑर्डर लिख लो। तो अगर हम बात करें इनकी रिएक्टिविटी की, तो रिएक्टिविटी के अंदर आ जाता है बेटा आपके पास में सबसे पहले आ जाता है सी एस थ्री पॉजिटिव, उसके बाद में आ जाता है बेटा वन डिग्री, उसके बाद में टू डिग्री, उसके बाद में थ्री डिग्री। ये हो गई बेटा इनकी क्रियाशीलता का क्रम हो गया, ठीक है।
ये होती है हमारे पास में इनकी रिएक्टिविटी। तो अगर आपसे पूछे कि थ्री डिग्री carbocation क्या है बेटा, मोस्ट स्टेबल carbocation है, लेकिन ये लेस रिएक्टिव है। अगर मैंने बोला बेटा, क्या बोला बेटा कि ये है आपके पास में वन डिग्री, ये आपके पास में टू डिग्री और ये आपके पास में थ्री डिग्री, और इन तीनों के ऊपर बेटा मैं माइनस ला रहा हूँ इन तीनों के पास में, तो माइनस से सबसे ज़्यादा जो रिएक्शन करेगा, सबसे फास्ट जो अभिक्रिया करेगा, जो उस माइनस की तरफ दौड़ के भागेगा, वो होगा बेटा वन डिग्री वाला बंदा। टू डिग्री उसके बाद में जाएगा, थ्री डिग्री तो सबसे पीछे भगता भगता भगता। सोचो इसके साथ में कितना कितना जुल्म हो रहा है बेटा, इसके साथ में तीन तीन लटका रखे, तीन तीन थैलियाँ, एक इधर दस किलो की, एक इधर दस किलो की, एक पीछे की तरफ दस किलो की, दस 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 तीस किलो वजन लेके ये भाग रहा है। ये वाले भाई साहब भैया बीस किलो वजन लेके भाग रहे हैं, और ये, ये नल्ला बेरोजगार दस किलो वजन लेके भाग रहा है, और ये इसकी तो पूछो ही मत, इसके पास में कुछ है ही नहीं, क्या लेके भाग रहा है, तीन हाइड्रोजन को चिपका के भाग रहा है। तो सबसे फास्ट जो भाग रहा है वो ये भाग रहा है। सबसे जल्दी नेगेटिव को कौन सा पकड़ेगा, ये पकड़ेगा। ये दस किलो की थैली लेके भाग रहा है, ये बीस किलो, वो तीस किलो, तो तीस किलो वाला सबसे पीछे, फिर बीस, फिर दस, और फिर लास्ट में जो नल्ला बेरोजगार खिलाड़ी हमारा सी एच थ्री प्लस। तो ठीक है, मिथाइल carbocation क्या होता है बेटा, सबसे अधिक क्रियाशील मध्यवर्ती कार्बोधनायन carbocation होता है। इसके बाद में बेटा अपन पढ़ेंगे इंडक्टिव इफेक्ट्स क्या होते हैं, उसके बाद में बेटा अपन पढ़ेंगे हाइपर कॉन्जुगेशन। तो इंडक्टिव इफेक्ट्स के बारे में बेटा हम जानते हैं। इंडक्टिव इफेक्ट्स क्या होते हैं, यानी हमारे पास में क्या होता है, ये जो स्टेबिलिटी है हमारे पास में जो carbocation है, इन carbocation की स्टेबिलिटी को भी बेटा क्या होते हैं, इफेक्ट करते हैं। कहने का मतलब आप कैसे प्रूफ करोगे कि थ्री डिग्री मोर स्टेबल है, वो तो बेटा पहले इफेक्ट में ही कंप्लीट हो जाएगा। तो आप जो हेडिंग डालोगे वो डालोगे कौन सा बेटा, carbocation के स्थायित्व पर प्रभाव। ठीक है, carbocation के स्थायित्व पर आप क्या पढ़ने वाले हो, इफेक्ट्स पढ़ने वाले हो, यानी stability of the carbocation on effects, यानी उनके हम इफेक्ट्स पढ़ेंगे जो कि क्या कर रहे हैं, carbocation की स्टेबिलिटी को इफेक्ट कर रहे हैं। उन इफेक्ट्स को हम क्या पढ़ते हैं बेटा, सबसे पहला इफेक्ट्स जो होता है बेटा आपके पास में वो आ जाता है इंडक्टिव इफेक्ट्स। सबसे पहला जो इफेक्ट्स होता है बेटा आपके पास में वो होता है इंडक्टिव इफेक्ट्स। इसको आप बोलते हो बेटा प्रेरण प्रभाव। कौन सा प्रभाव बोलते हो बेटा, इसको आप बोलते हो प्रेरण प्रभाव, इंडक्टिव इफेक्ट्स। ये जो इंडक्टिव इफेक्ट्स होता है ना, इसकी कहानी मैं आपके सामने गा देता हूँ, ठीक है। न, पाँच मिनट की कहानी है बेटा, और पाँच मिनट में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, इसकी गारंटी ले रहा हूँ मैं आपके सामने। बेटा आप नल्ले बेरोजगार हो, क्या हो आप, एक नल्ले बेरोजगार हो। आपने क्या करा है बेटा, जब आपके पास में जेब में कुछ कमी होती है पैसों की, सबसे ज़्यादा तो इंसान जो भागता है बेटा वो धन के पीछे भागता है। तो आप नल्ले बेरोजगार, तो आपके पास में जो कमी है वो बेटा धन की है। आपने कभी बेटा पूजा के आले में से पैसे पार किए हैं, कभी बेटा अलमारी के नीचे से पैसे पार किए हैं, गद्दे के नीचे से आपने पैसे चुराए हैं। टोटल आप डिपेंड हो किसके ऊपर कि भैया पैसा मिल जाए। किसके ऊपर डिपेंड हो बेटा आप, पैसे के ऊपर डिपेंड हो। आप कहाँ हो, ये आप नल्ले बेरोजगार। ये देखो, ये बेटा मैंने तुमको बनाया, ठीक है, और ये तेरी जुल्फे पीछे की तरफ मैंने बना दी, और ये तू है, ठीक है, और ये तेरी जूतियां हो गई। तो ये बेटा तू है, तू क्या है बेटा, नल्ला, नल्ला बेरोजगार है, बेरोजगार है। किसके ऊपर डिपेंड है बेटा तू? तू बेटा पैसों के ऊपर डिपेंड है। किसके ऊपर डिपेंड है बेटा? पैसों के ऊपर डिपेंड है। अब एक बात बता, अगर मैं तेरी गरीबी को हटाना चाहूँ, अगर मैं तेरे को पैसे दिलाना चाहूँ, अगर मैं तेरे को अमीर करना चाहूँ कि तू पैसों के बिना, जैसे तू क्या बोल रहा है कि मैं पैसों के बिना नहीं रह सकता, तो मैं तेरे को पैसों का बेटा भरा कमरा दे दूँ, तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा? तेरे को गरीब आदमी से जोड़ना पड़ेगा या तेरे को अमीर आदमी से जोड़ना पड़ेगा? तो सिंपल सी बात है, अगर तू गरीब के साथ में जुड़ गया, किसके साथ में? गरीब के साथ में, तो गरीब क्या करेगा बेटा? जैसे तूने आधी रोटी मांगी तो बोलेगा मेरे को भी देना यार, आधी आधी दे दे बस आधी। तो वो क्या कर रहा है, एक तो तू पहले ही तेरे को एक रोटी मिली है और इस एक रोटी में से तू आधी उसको दे दिया, यानी तूने क्या कर लिया, वो जो गरीब आदमी आया उसने तेरे से क्या कर लिया, विड्रॉ कर लिया। तो पहला नेचर तो ये हो गया सर हमारे पास में कि या तो आप क्या से जोड़ोगे मेरे को, विड्रॉइंग ग्रुप से जोड़ोगे। किससे जोड़ूंगा बेटा मैं तुमको? विड्रॉइंग ग्रुप से। या फिर मैं तेरे को जोड़ू किससे, डोनेटिंग ग्रुप से, जो तेरे को दे, जो तेरे को क्या करे बेटा, जो तेरे को दे। जैसे मैंने तेरे को अनिल अंबानी के बंगले पर रख दिया, और अनिल अंबानी के बंगले पे तेरे को आए दिन, जैसे ही तू गया घर से, जैसे ही तू अनिल अंबानी के घर के बाहर से निकला, अनिल अंबानी ने पाँच सौ की गड्डी तेरे ऊपर फेंक के मार दी, तो तू खुश हो गया। कैसे? क्योंकि तेरे पास में डोनेटिंग, उसका जो करेक्टर है, जो दान करी है, जो डोनेट किया है, वो अनिल अंबानी का नेचर था, जिससे तू क्या हुआ, तू गरीब से क्या हो गया, तो बेटा अमीर हो गया। यानी अभी तू कैसा था, तू बेरोजगार था, तेरे को जैसे ही डोनेशन मिला, क्या मिला बेटा, तेरे को डोनेटिंग टेंडेंसी वाला बंदा मिला अनिल अंबानी जैसा, तो तू क्या हो गया बेटा, अमीर हो गया। कहने का मतलब तेरी जो डेफिशिएंसी, जो तेरे पास कमी थी, वो कमी अब पूर्ण हो चुकी है। वो कमी कब पूर्ण हुई? जब तेरे से डोनेटिंग कैटेगरी वाला बंदा जुड़ा। कौन सा बंदा जुड़ा? डोनेटिंग कैटेगरी वाला। लेकिन अगर तेरे से विड्रॉइंग कैटेगरी वाला बंदा जुड़ जाए तो क्या हो बेटा, तो बेटा जो तेरे पास है ना वो सामान भी चला जाएगा। क्या होगा, जो तेरे पास में है ऑलरेडी वो सामान भी तेरा बिक जाएगा। और तू अभी अगर महल में भी रह रहा है और झोंपड़े में भी रह रहा है तो बेटा तू जल्दी सी रेलवे स्टेशन वाले फुटपाथ के ऊपर आ जाएगा। कब? जब तेरे पास में ऐसे बंदे जुड़ेंगे। तो दो बंदे हमारे पास बने, पहला था विड्रॉइंग जो हमको और गरीब कर रहा है, दूसरा था डोनेटिंग जो हमको और अमीर कर रहा है, जो हमारी डेफिशिएंसी को क्या बोल सकते हैं मैं, इसकी जो डेफिशिएंसी है, जो कमी है, उसको क्या कर रहा है, कम कर रहा है कि भैया तू ज़्यादा गरीब हो चुका है तो थोड़े पैसे ले ले और तू क्या हो जा, थोड़ा सा अमीर हो जा। तो तेरी डेफिशिएंसी को कम करने के लिए मैं तेरे को किससे जोड़ूंगा, डोनेटिंग ग्रुप से। और बेटा यही इंडक्टिव है। इंडक्टिव में बेटा दो इफेक्ट चलते हैं, एक होता है बेटा प्लस आई वाला जिसको हम बोलते हैं डोनेटिंग ग्रुप, और एक होता है बेटा माइनस आई वाले ग्रुप्स जिनको हम बोलते हैं विड्रॉइंग ग्रुप। तो अगर हमारा carbocation, अब आपके उस कंसेप्ट को लगाओ बेटा केमिस्ट्री में, ये हमारा carbocation था और इस carbocation के साथ में मैं जोड़ रहा हूँ किस किस को, प्लस आई को। जैसे ही मैंने बेटा प्लस आई वाला ग्रुप जोड़ा और एक जोड़ रहा हूँ बेटा मैं माइनस आई वाले को। माइनस आई का मतलब होता है बेटा हलक में से हाथ डाल के इलेक्ट्रॉन निकालना, जो तेरे पास में है उससे भी निकाल लेगा। जैसे मैंने तेरे को भिखारी से जोड़ा था, भिखारी ने आधी रोटी मांग ली तेरे से, ठीक है। तो ये होता है बेटा हलक में से हाथ डाल के इलेक्ट्रॉन निकाल लेगा। अगर carbocation है, ये ये नहीं देखता है कि बंदे के पास में बंदा गरीब है, पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है उसके सिर के ऊपर घूमता हुआ, इसका नेचर है खींचना बस, और उसका नेचर है डोनेट करना। डोनेट किसको किया जाएगा, जहां पर जिसके, जिसके सिर पे चमकेगा प्लस। अगर तेरे सिर के ऊपर माइनस चमक रहा है तो माइनस का मतलब तेरे पास में अधिकता है, तो तेरे को इन दोनों में से किसके साथ जुड़ने की आवश्यकता पड़ेगी, माइनस के साथ में, क्योंकि जो तेरे पास में अधिक है उस अधिक को ये कम करेगा। क्यों करेगा बेटा, कोई भी स्पीसीज होती है ना, कोई भी स्पीसीज, चाहे वो पॉजिटिव हो जैसे carbocation, चाहे वो कार्बोएनाइन हो, है तो दोनों की दोनों चार्जेबल स्पीसीज है, दोनों की दोनों बेटा पोलर स्पीसीज। कैसी स्पीसीज है, पोलर स्पीसीज। और कोई भी पोलर स्पीसीज होती है बेटा वो अनस्टेबल होती है केमिस्ट्री के अंदर, उसका जो स्थायित्व होता है बेटा वो नॉन पोलर की तुलना में कम होता है। नॉन पोलर मतलब अध्रुवीय, जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल स्पीसीज, ठीक है। तो नॉन पोलर की तुलना में उसका जो स्थायित्व है बेटा पोलर का वो कम होता है। तो कोई भी स्पीसीज क्या चाहेगी कि भैया मैं पोलर कैटेगरी से नॉन पोलर में चली जाऊं, जैसे ही वो नॉन पोलर में जाएगी उसका स्थायित्व बढ़ जाएगा। तो स्थायित्व बढ़ाने के लिए हमने प्लस carbocation को किससे जोड़ा बेटा, प्लस आई से। अब हमको पता कैसे चले कि ये प्लस आई है और ये माइनस आई है, ये और बता दो। तो बेटा उसके मैं ग्रुप्स लिखा दूंगा, पता पड़ जाएगा। जैसे प्लस आई की कैटेगरी में बेटा कौन से बंदे आ जाते हैं, आर प्लस वाले। कौन से बंदे आ जाते हैं बेटा, आर प्लस वाले। जैसे कि हमारे पास में आ जाएगा बेटा जैसे कि C S three positive chargeable species हो गई, C two H five positive chargeable species हो गई, एक बेटा सी डब्ल्यू नेगेटिव भी लिख लेना, ये भी बेटा पूछ सकता है वैसे, ठीक है, पूछ सकता है सी डब्ल्यू नेगेटिव। एक बेटा आप ओ नेगेटिव स्पीसीज, ये भी कौन सी होती है, अरे सी डब्ल्यू नेगेटिव नहीं, सॉरी सी डब्ल्यू नेगेटिव मत लिखना, ओ नेगेटिव लिखना, ठीक है, ओ नेगेटिव लिख लो। एक होती है बेटा आपके पास में एन एच नेगेटिव होती है। तो मोस्टली आपके सिलेबस में कौन सी है, ये वाली गिवन है, ठीक है। और मैं देख लेता हूँ बेटा सी एच थ्री है, सी एच टू है, हाँ बेटा हाँ, ये जो दो स्पीशीज है मोस्टली आपके सिलेबस के अंदर ये मेंशन कर रखी है। कौन सी वाले, कौन सी स्पीशीज है बेटा ये, एक तो है बेटा आपके पास में आर स्पीशीज सी एच थ्री और सी टू एच फाइव, ये आर पॉजिटिव नहीं है, ओनली आर है, यानी एल्काइल जितने भी होते हैं ना वो सारे कौन सी कैटेगरी में रखे जाते हैं, प्लस आई वाली कैटेगरी में रखे जाते हैं। और जितने भी जो बेटा माइनस आई वाली कैटेगरी में होते हैं वो तो आप जानते ही होंगे, फ्लोरीन भैया हमारे, ठीक है, क्लोरीन भैया हमारे, ब्रोमीन भैया, आयोडीन भैया, और बेटा आपके पास में एन ओ टू है, और आपके पास में साइनाइड के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। ये जो सी और आपके पास में जैसे सी डब्ल्यू एच ग्रुप हो जाता है, ये भी किसके अंदर रखे जाते हैं, ये सारे के सारे रखे जाते हैं बेटा माइनस आई के अंदर। इसके अंदर बेटा सी डब्ल्यू नेगेटिव वाला एग्जाम्पल भी आएगा, लेकिन आपके सिलेबस में ये दे नहीं रखे, आपके सिलेबस में ओनली आर ही दे रखा है। तो बेटा आप आर ही लिखोगे, आर का मतलब जितने भी जो कार्बन वाला बंदा है ना, एल्काइल ग्रुप, वो सारे प्लस आई नेचर वाले होते हैं, ठीक है। कौन से नेचर वाले होते हैं, प्लस आई नेचर वाले होते हैं। तो ये था बेटा हमारा कौन सा इफेक्ट, Inductive effect. दूसरी बात, ये तो पहली बात थी बेटा कि हमारे Inductive इफेक्ट के टाइप होते हैं। जो carbocation को जो पसंद है ना, वो पसंद है कौन सा, carbocation के ऊपर क्या है, कार्बन के ऊपर है हमारे पास में कौन सा आवेश, पॉजिटिव आवेश। इस पॉजिटिव आवेश को कम करना है हमें, इस पॉजिटिव आवेश को कम करना है। और पॉजिटिव आवेश पैदा क्यों हुआ है, क्योंकि सर हमारे पास में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो हम ऐसे बंदे से जुड़ेंगे जो कि क्या हो, डोनेट करने वाला हो। तो ये वाला जो बंदा है ये कौन सा है बेटा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, और ये कौन सा है बेटा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो हम किससे जुड़ेंगे, इलेक्ट्रॉन डोनेट वाले से। तो हम डोनेटिंग वाले से जुड़ेंगे तो हमारे को अच्छा मजा आएगा, गुलू गुलू बढ़िया होगा, ठीक है। तो carbocation को क्या पसंद है बेटा, प्लस आई पसंद है। अच्छा बेटा जो कार्बो Inductive इफेक्ट होता है ना, ये लगता है बेटा वाया बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड के थ्रू लगने वाला इफेक्ट होता है। कौन से बॉन्ड के थ्रू, सिग्मा बॉन्ड के थ्रू लगने वाला इफेक्ट होता है। आपके पास में कौन सा इफेक्ट, Inductive इफेक्ट होता है, ठीक है। ये होता है हमारा कौन सा, प्रेरण प्रभाव हो गया। इसको हम कौन सा बोलते हैं बेटा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, दोनों याद रखोगे। कौन क्या रखोगे, दोनों याद रखोगे। अब लेकर आओ बेटा वापस से वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री को मैं प्रूफ कर देता हूँ आपको। आपने जब थ्री डिग्री बनाया होगा तो बेटा उससे तीन कार्बन जोड़े होंगे, C S three, C S three और सी एस थ्री, और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज जोड़ा होगा। एक बेटा आपने जोड़ा होगा C S three, C H, C S three, isopropyl वाला यानी टू डिग्री वाला, और एक जोड़ा होगा बेटा आपने C S three, C S two के ऊपर पॉजिटिव, और एक जोड़ा होगा बेटा सी एस थ्री और ये पॉजिटिव। पूछो बोलो कौन सा ग्रुप है, प्लस आई। ये कौन सा है, प्लस आई। ये कौन सा है, प्लस आई। और carbocation को क्या पसंद है, प्लस आई। जिसके अंदर प्लस आई ज़्यादा है तो बोलो सी एस थ्री क्या कर रहा होगा, इस carbocation को इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा, बोलो इस बॉन्ड के थ्रू इलेक्ट्रॉन पहुंचा रहा होगा पॉजिटिव तक। तो इस पॉजिटिव के पास में कितने कितने बंदे हैं बेटा, तीन बंदे हैं, एक दो तीन, तीन तीन सी एस थ्री ग्रुप लग रहे हैं। इधर से भी पैसा आ रहा है, इधर से भी आ रहा है, पीछू से भी आ रहा है, तीन तीन जगह से पैसा आ रहा है। तो वो carbocation carbocation रहा कहाँ, उसके पास में क्या हो गई बेटा, अब जो है नॉर्मल जो पॉजिटिव चार्ज है वो थोड़ा कम हो गया। क्या हो गया, कम हो गया, इसकी तुलना में तो कम हो गया, ठीक है। और इसकी बात करें तो बेटा इधर इधर कितने सी एस थ्री है, एक सी एस थ्री, इधर की तरफ एक सी एस थ्री, तो पैसा किधर किधर से, एक इधर को आ रहा है, एक इधर से आ रहा है। तो भैया इसकी तुलना में, किसकी तुलना में, इसकी तुलना में तो भैया हम क्या है, इसके ऊपर जो धनावेश है वो कम है, जो कैटाइन है वो कम है।
पूछो इसको तो ये बोलेगा भैया अपने पास में कितने किलो की, दस किलो की एक गड्डी है रे। तो इसके पास में पैसा किधर से आ रहा है, इधर से आ रहा है, इधर से आ रहा है, ओनली एक साइड से, ठीक है। इसको पूछो कुछ है ही नहीं, गरीब नल्ला बेरोजगार तुम्हारे जैसा, इसके पास में पैसा ही नहीं आ रहा। क्या नहीं आ रहा, इसके पास में पैसा ही नहीं आ रहा। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव स्पीशीज कौन सी हो गई, ये वाली हो गई। मैंने आपको बताया था बेटा मोर स्टेबल कौन सी हो गई, ये वाली हो गई। ये मोर स्टेबल होने का रीज़न क्या है, पहला रीज़न बेटा इसके पास में प्लस आई इफेक्ट लग रहा है, प्लस आई सबसे ज़्यादा इफेक्ट है इसके अंदर। दूसरा बेटा इसके ऊपर जो धनावेश है वो नॉर्मल इन तीनों की तुलना में क्या है, बहुत कम धनावेश है, जिसकी वजह से ये अप्रोक्सीमेटली लगभग नॉन पोलर की जैसा बिहेवियर दिखाने लग जाएगी। इस वजह से ये बेटा क्या है, मोर स्टेबल carbocation की कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। इसको हम इस एक, एक इफेक्ट से प्रूफ किया है, दूसरा इफेक्ट अभी बाकी है, वो भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये हो गया आपके पास में कौन सा इफेक्ट, Inductive effect कंप्लीट हो चुका है, ठीक है बेटा। और Inductive effect की सबसे खास बात एक और चीज सुन लो, ये लास्ट बेटा Inductive effect के अंदर क्या होता है, अगर आप सी एच थ्री के साथ में सी एल जोड़ दो, किसके साथ में जोड़ा बेटा, सी एच थ्री के साथ में सी एल जोड़ दिया, और एक बेटा मैंने सी एच थ्री के साथ में sorry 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 C H two positive के साथ में बेटा आप सी एल जोड़ो, और एक बेटा सी एच टू पॉजिटिव के साथ में एक आप क्या जोड़ दो, सी एच थ्री जोड़ दो। इन दोनों को देखकर बेटा आपको ये बताना है कि इन दोनों में से मोर स्टेबल कौन सा होगा, इन दोनों में से मोर स्टेबल carbocation कौन सा होगा बेटा। सिर्फ आपके पास में पांच तक की गिनती करूंगा बेटा, आंसर बता देना, वन टू थ्री फोर फाइव हो गई बेटा पांच तक गिनती कंप्लीट। देखो बेटा क्या होता है, ये जो सी एच टू है पॉजिटिव वाला, उसके साथ में जो बंदा जुड़ रहा है वो है बेटा सी एल, और ये जो सी एल है वो बेटा कहाँ पर आ रहा है, ये जो सी एल है ये बेटा माइनस आई वाला है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप वाला है। ये देखो ये रहा सी एल, और ये जो सी एल क्या कर रहा होगा, इस सी एच टू से इलेक्ट्रॉन और ज़्यादा खींच रहा होगा। कहने का मतलब इस सी एच टू के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज है ये बढ़ रहा होगा, ये इंक्रीज हो रहा होगा, जिससे ये स्पीशीज नॉन पोलर होने की बजाय पोलर स्पीशीज के अंदर कन्वर्ट होती जा रही होगी। और यहाँ पर हम भैया इसको देखें तो यहाँ पर ये जो सी एच थ्री है ये कौन सा इफेक्ट लगा रहा है बेटा, प्लस आई इफेक्ट लगा रहा है। प्लस आई इफेक्ट लगाने की वजह से इस सी एच टू के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज है वो इसकी तुलना में क्या हो रहा है बेटा, कम हो रहा है। इसलिए वजह अगर इन दोनों में से पूछे कि मोर स्टेबल कौन सी है तो ये नीचे वाली स्पीसीज जो बी स्पीसीज है वो आपकी मोर स्टेबल है, और जो ए स्पीसीज है वो आपकी क्या है बेटा, आपकी लेस स्टेबल है। अच्छा, स्टेबिलिटी बेटा किसके प्रोपोर्शनल चलती है, रिएक्टिविटी के। अगर मैं आपको पूछूं कि इन दोनों में से स्टेबिलिटी की बात करूं तो स्टेबिलिटी की बात करेंगे तो सर बी वाली क्या है, मोर स्टेबल है, और ए वाली लेस स्टेबल है। किसकी वजह से, प्लस आई और माइनस आई की वजह से। लेकिन अगर मैं बात करूं बेटा इनकी रिएक्टिविटी की तो ऑर्डर बेटा जस्ट उल्टा हो जाएगा, क्योंकि रिएक्टिविटी और स्टेबिलिटी का order just proportional, inversely proportional चलते हैं। तो यहाँ पर ए जीत जाएगा बी से। क्या आपकी ये चीज़ समझ में आ गई? वो वाली रिएक्टिव क्यों हो गई, क्योंकि उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज और ज़्यादा बढ़ गया, यानी उसको संघर्ष और ज़्यादा करना पड़ेगा, उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए।
ठीक है, ये भाई साहब जोड़े, ये तो भैया निकाल लिए इलेक्ट्रॉन, इनको जोड़ा तो ये क्या कर दिए, इलेक्ट्रॉन दे दिए, होले होले दिए इन्होंने इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये था बेटा आपके पास में इंडक्टिव इफेक्ट। तो इंडक्टिव इफेक्ट में क्या होगा बेटा, जैसे जैसे carbocation के साथ में प्लस आई बढ़ता जाएगा वैसे वैसे क्या होगी बेटा, स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी। लिख लो बेटा एक जगह पे लिख लो कि अगर आपके पास में क्या है, carbocation है, तो बेटा प्लस आई के साथ में क्या होगी आपके पास में स्टेबिलिटी, कौन सी एबिलिटी बेटा, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी, ठीक है, क्या होगी, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। और माइनस आई अगर जोड़ दिया उसके साथ में तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी आपके पास में, डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी बेटा, स्टेबिलिटी घट जाएगी। तो ये था बेटा आपके पास में कौन सा इफेक्ट, प्लस आई वाला इफेक्ट, ठीक है। और अगर हम नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़े कौन सा इफेक्ट आपके पास में, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट, जिसको हम बोलते हैं बेटा बिना बंध का अनुनाद, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, अति संयुग्मन प्रभाव। ये कौन सा प्रभाव था, ये था बेटा हमारे पास में इंडक्टिव इफेक्ट। और नेक्स्ट क्लास के अंदर बेटा अपन पढ़ेंगे कौन सा इफेक्ट, अति संयुग्मन यानी हाइपर कॉन्जुगेशन यानी बेकर नाथन इफेक्ट पढ़ेंगे। तो मिलेंगे बेटा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए जय हिंद जय भारत।